Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आप सभी का स्वागत है आज के हमारे mathematics के क्लास पर, और ये class 12th का maths है। और आज से हम शुरू कर रहे हैं DIFFERENTIATION, अवकलन। अवकलन का आज ये पहला लेक्चर है। इसके ठीक पहले हमने डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ा है, अवकलनीयता पढ़ा है। आज से हम अवकलन स्टार्ट करेंगे। तो देखिए, CALCULUS का ए मेजर पोर्शन DIFFERENTIATION और इंटीग्रेशन है। तो आज का क्लास बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होगा, क्योंकि आज मैं पूरे DIFFERENTIATION के बेसिक कॉन्सेप्ट में आपको बताऊंगा। वैसे आप DIFFERENTIATION का बेसिक इलेवेंथ क्लास से स्टार्ट कर देते हैं, अब थोड़ा सा वो आगे एडवांस लेवल पर DIFFERENTIATION होगा और बहुत से पार्ट हैं DIFFERENTIATION, मेजर पोर्शन है CALCULUS का। तो ये हमारा कंटिन्यूअस अब ये टॉपिक चलेगा CALCULUS का। पहले DIFFERENTIATION पढ़ेंगे, फिर इंटीग्रेशन पढ़ेंगे, फिर डेफिनेट इंटीग्रेशन पढ़ेंगे, एप्लीकेशन पढ़ेंगे। तो CALCULUS का बड़ा क्लास आपका होने वाला है और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, क्योंकि class 12th के सिलेबस का हर बोर्ड में नियर अबाउट 40 टू 50%, अलग अलग बोर्ड में थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है, एवरेज मान के चलो 50% सिलेबस ओनली CALCULUS का होता है। इसलिए CALCULUS को आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है और इन फ्यूचर आपको यदि आप mathematics पर आगे पढ़ाई करना चाहते हैं तो CALCULUS आपका नो डाउट बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, अदरवाइज आगे प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। तो अच्छे से आप इसका शुरुआत करो आज के क्लास से। आज मैं बिल्कुल जीरो लेवल से आपको पढ़ाना स्टार्ट करता हूँ। तो स्वागत है भाई आप सभी का। Good evening, good evening to all of you, good evening, good evening, good evening. बिल्कुल सभी बोर्ड में काम आएगा आपको ये। चलिए, तो अवकलन CALCULUS में पहले आपको मैं बेसिक इंट्रोडक्शन दे दूं इसका DIFFERENTIATION। आप इलेवेंथ क्लास में CALCULUS पढ़े हुए हो। अवकलन का मतलब होता है, DIFFERENTIATION का मतलब होता है डिफ्रेंशिएट करना, मतलब पार्ट पार्ट में बांटना। तो इलेवेंथ क्लास में हम जो DIFFERENTIATION पढ़े तो हमको स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन हमको बताया गया कि भाई DIFFERENTIATION का ये फार्मूला है, d by d x of x to the power n equal to n into x to the power n minus one. ऐसे हमने बहुत से फार्मूला लर्न किया। इलेवेंथ क्लास से आपका DIFFERENTIATION स्टार्ट हो जाता है और इलेवेंथ क्लास में जो DIFFERENTIATION स्टार्ट होता है वो ओनली फार्मूला का सीधा सीधा एप्लीकेशन है, d by d x of this, d by d x of this. हालांकि उनको भी मैं कराऊंगा भी शुरुआत में।
लेकिन ये जो फार्मूला है, ये फार्मूला हम यहाँ पर याद कर लेते हैं। याद करने के बाद हमको जब DIFFERENTIATION करने बोला जाता है तो d by d x of x to the power seven मान लो हमको डिफ्रेंशिएट करना है, तो हम इस फार्मूला में अप्लाई कर देते हैं। यहाँ पर एन का वैल्यू सेवन है तो seven into x to the power seven minus one, that means seven into x to the power six, ऐसा होता है। ये हम पढ़ते हैं। वैसे मैं बहुत कुछ बेसिक तो physics के क्लास में बेसिक मैथमेटिकल टूल्स में भी पढ़ाता हूँ, क्योंकि physics के क्लास में आ, इसलिए हम उसको बहुत स्ट्रांग करते हैं क्योंकि physics में नेचुरली आपको पता है कि इलेवन ट्वेल्थ दोनों क्लास में प्लस कॉम्पिटिटिव एग्जाम में physics में CALCULUS बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो ये DIFFERENTIATION का इस तरह से यूज़ होता है, ये आपको मालूम है फार्मूला का। देखो यहाँ पर CALCULUS के टू पार्ट्स न्यूटन ने बताए, न्यूटन का दिया हुआ mathematics है, DIFFERENTIATION बताया, इंटीग्रेशन बताया। चूंकि इंटीग्रेशन हमको बाद में पढ़ना है, अभी हमको इंटीग्रेशन पर बात नहीं करना है। तो डिफ्रेंशिएट मतलब होता है पार्ट पार्ट में ब्रेक करना। देखो DIFFERENTIATION में यहाँ पर पावर सेवन था, एक बार डिफ्रेंशिएट करने के बाद पावर क्या हो गया उसका सिक्स हो गया। तो पहला काम है आपको जो इसके बेसिक फार्मूले हैं उसको लर्न करना है। लेकिन चूंकि अब आप ट्वेल्थ क्लास में एडवांस में पढ़ोगे तो ये जो फार्मूला हमारा आया d by d x of x to the power n equal to n into x to the power n minus one, ये फार्मूला का हमको डेरिवेशन भी देखना है कि भाई ये फार्मूला आया कहाँ से। तो इस फार्मूला का डेरिवेशन जो होता है उसको हम फर्स्ट प्रिंसिपल कहते हैं, प्रथम सिद्धांत कहते हैं। तो सबसे पहले हमको पूरे फार्मूले का पूरा तो आपको बताने की जरूरत नहीं है, कुछ बताऊंगा तो आप समझ जाओगे। उसका फर्स्ट डेरिवेशन से डिफ्रेंशिएट करना है। जैसे यहाँ पर मैंने पूरा फार्मूला का डेरिवेटिव्स का स्टैंडर्ड फंक्शन का DIFFERENTIATION का फार्मूला आपको दिया हुआ है, d by d x of x to the power n, d by d x of e to the power x, d by d x of a to the power x, d by d x of log x, d by d x of log x. ये पूरा मैंने आप अभी आपको इसका पूरा फार्मूला का कलेक्शन दूंगा और पूरा उसको मैं एक्सप्लेन भी करूंगा वो कैसे आया। लेकिन उससे पहले मैं आपको समझा दूं कि ये जो इसके बेसिक फार्मूले हैं वो डिराइव कैसे हुए। तो उसको डिराइव करने के लिए जो हमको समझना होता है वो है फर्स्ट प्रिंसिपल। ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है और कुछ क्वेश्चन आपके फर्स्ट प्रिंसिपल से भी सॉल्व करने के लिए आ सकते हैं। हिंदी में इसको बोलते हैं प्रथम सिद्धांत। और जितना भी बेसिक फार्मूला डिराइव हुआ है CALCULUS में वो सब का सब फर्स्ट प्रिंसिपल से डिराइव हुआ है। तो ये थोड़ा डिफिकल्ट है और इम्पॉर्टेंट है, इसको आपको सबसे पहले ध्यान से समझना है कि भाई फर्स्ट प्रिंसिपल क्या होता है, फर्स्ट प्रिंसिपल से हम डिफ्रेंशिएट कैसे करते हैं। फर्स्ट प्रिंसिपल से डिफ्रेंशिएट करने का जो अपने पास फार्मूला होता है वो फार्मूला है ये कि फंक्शन ऑफ एक्स, सपोज अपने पास कोई फंक्शन ऑफ एक्स गिवन है, ये हमको गिवन रहेगा, फंक्शन ऑफ एक्स हमको दिया रहेगा, तो इसका एफ डैश एक्स निकालना है। एफ डैश एक्स मतलब होता है उस फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव। तो फर्स्ट डेरिवेटिव निकालने का जो फार्मूला होता है जिसको हम एफ डैश एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं, मैंने एफ डैश लिख दिया, तो f dash x equal to होता है limit h tends to zero Limit h tends to zero function of x plus h minus function of x upon h. जैसे अभी आपने डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ा, इसके ठीक पहले वाले चैप्टर में जैसे आपने डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ा उसी तरह से डिफरेंशिएबिलिटी का ही फार्मूला है ये कि फर्स्ट प्रिंसिपल से f dash x equal to d by d x, sorry limit x tends to zero function of x plus h minus function of x upon h. इस फार्मूला से हम क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो यहाँ पर देखो, इस फार्मूला से डिफ्रेंशिएट करने का मतलब यह है कि जो भी बेसिक फार्मूला बना वो इसी से बना। अभी मैं आपको एक क्वेश्चन इसमें करके बताता हूँ कि किस प्रकार से हम फर्स्ट प्रिंसिपल से डिफ्रेंशिएट करते हैं। चलिए इसका हम पहला ही फार्मूला ले लेते हैं कि जो हमारा बेसिक फार्मूला है, हम जानते हैं कि पहला हमारा क्वेश्चन है, सपोज हमको पता है d by d x of x to the power n equal to n into x to the power n minus one. अब इसी फार्मूला को हमको प्रूफ करना है by first principle. First principle की सहायता से हमको इसको प्रूफ करना है। तो चलिए इसको हम प्रूफ करें फर्स्ट प्रिंसिपल से। तो इसके लिए क्या करेंगे, देखो सबसे पहले हम ये जो x to the power n जिसको हम डिफ्रेंशिएट करना चाहते हैं वही फंक्शन ऑफ x का वैल्यू है। तो फंक्शन ऑफ x का वैल्यू उसको हम कंसिडर कर लेते हैं। Let function of x equal to x to the power n, इसको हमने x to the power n suppose कर लिया। देयरफॉर अब इसको यदि हम function of x plus h के फॉर्म में लिखना चाहें तो यहाँ पर हम x के वैल्यू को x प्लस h लिख दिए, तो राइट साइड में भी हम इसको x plus h to the power n लिखेंगे, ये लिखेंगे। देयरफॉर बाय फर्स्ट प्रिंसिपल, अब हम इसके फर्स्ट प्रिंसिपल को फार्मूला यूज करते हैं। देयरफॉर बाय फर्स्ट प्रिंसिपल, अब यदि यहाँ पर हम फर्स्ट प्रिंसिपल का फार्मूला लगा दें जो कि क्या है, एफ डैश एक्स, एक बार फार्मूला को मैं लिख रहा हूँ, इक्वल टू होता है limit h tends to zero function of x plus h minus function of x upon h. अब यहाँ पर हम वैल्यू को पुटअप कर दें तो क्या हो जाएगा, ठीक है, ये एफ डैश एक्स को हम d y by d x भी कहते हैं, ठीक है, इसको हम d y by d x भी कहते हैं, एफ डैश एक्स का मतलब वही होता है। तो अब यहाँ पर हम इसको लिखें d by d x of, ये d by d x of मतलब क्या है, किसका, x to the power n, यही हमने इसको y का वैल्यू लिया है। फंक्शन ऑफ एक्स वाई भी होता है, इसको हम y भी लिख सकते हैं, फंक्शन ऑफ एक्स को y भी लिखते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा d by d x of x to the power n, d by d x of x to the power n equal to, अब लिमिट में हम वैल्यू पुट करते हैं, limit h tends to zero, function of x plus h का वैल्यू है ये x plus h to the power n, तो ये हो जाएगा x plus h to the power n minus x to the power n upon h. ये हमने फर्स्ट प्रिंसिपल के फार्मूला में इसका वैल्यू पुट अप कर दिया, ठीक है।
मैं बहुत शॉर्टकट तरीके से और एकदम क्लियर बता रहा हूँ, बहुत ध्यान से समझना। अब यहाँ से हम इसको सॉल्व करें तो दैट इक्वल ये हो जाएगा limit h tends to zero. अब हम क्या करें, ये दोनों में से x to the power n को कॉमन कर लेते हैं। यदि हम यहाँ से x to the power n को कॉमन कर लें तो देखो यहाँ से x to the power n common होगा तो इसमें दोनों में डिवाइड होगा, तो ये हो जाएगा one plus h upon x to the power n और माइनस वन, क्योंकि यहाँ पर x to the power n common हो चुका है, अपान एच। यहाँ पर मैं बाइनोमियल थ्योरम के शॉर्टकट मेथड से उसको डिराइव कर रहा हूँ पूरा एक्सपांड करने के बजाय। तो आगे हमको मालूम है बाइनोमियल थ्योरम का जो स्पेशल कंडीशन होता है limit h tends to zero, यह होगा x to the power n। यहाँ पर ध्यान देना, जब बाइनोमियल थ्योरम में फर्स्ट टर्म वन हो और सेकंड टर्म रेशनल नंबर हो, जहाँ पर उसका जो न्यूमरेटर है माने उसका अंश है वह डिनोमिनेटर से बहुत छोटा हो, तो ये जो पावर है सामने आके मल्टीप्लाई हो जाता है। physics में मैंने इसको कई बार बताया भी क्लास में। तो हो जाएगा one plus n h upon x और ये माइनस वन होगा अपान में क्या हो जाएगा एच, दैट इक्वल। अब आगे इसको सॉल्व किया जाए तो आगे सॉल्व करने पर आप देखो कि यहाँ पर जो है ये वन जो है माइनस वन के साथ में कैंसिल आउट होगा और कैंसिल आउट होने के बाद हमको जो यहाँ पर वैल्यू मिलेगा तो limit h tends to zero यहाँ से मिलेगा x to the power n into n h upon x और अपान एच। यहाँ से नेचुरली आप देखो कि दोनों h कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये वाला h ये वाला h के साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा। अब यहाँ से हम यदि इसके वैल्यू को पुटअप करें तो दैट इक्वल, अब लिमिट टेंड्स कर दें, तो गायब ही हो गया है, x का पावर यहाँ पर वन है जो यहाँ जाके माइनस हो जाएगा, तो n into x to the power n minus one होगा, जो कि किसका फार्मूला हो गया d by d x of x to the power n का। इस प्रकार से d by d x of x to the power n, n into x to the power n minus one होता है। ठीक है, तो ये होता है फर्स्ट प्रिंसिपल से डेरिवेशन। अभी कई फार्मूले आपको निकाल के बताऊंगा मैं, जिसको हमने रटा हुआ है वो सब फार्मूला हम अभी डिराइव करेंगे फर्स्ट प्रिंसिपल से। ये इसका फार्मूला है, इसीलिए हम d by d x of x to the power n को इतना याद करके रखते हैं और ये फर्स्ट प्रिंसिपल से प्रूफ होता है। क्लियर? ऋतिक गुप्ता का आज बर्थडे है। ओके भाई, happy birthday, happy birthday Hrithik. तो फर्स्ट प्रिंसिपल से समझ में आ गया x to the power n, ये तो एल्जेब्रिक फंक्शन हुआ। अब हम कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का भी डेरिवेशन फर्स्ट प्रिंसिपल से देख लेते हैं। ठीक है, जैसे देखो अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमको मालूम है d by d x of sine x, d by d x of sine x equal to होता है कॉस एक्स। अब इसको हम प्रूफ करते हैं, proof by first principle.
प्रथम सिद्धांत से हमको इसको प्रूफ करना है। हम जानते हैं कि d by d x of sine x cos x होता है। D by d x का जो अवकलन होता है वो cos x होता है। अब इस d by d x of sine x के अवकलन को हमको फर्स्ट प्रिंसिपल के द्वारा प्रूफ करना है। तो प्रथम सिद्धांत से यदि हम इसको प्रूफ करें तो किस प्रकार से प्रूफ कर सकते हैं, देखो मैं अभी आपको बताया कि सबसे पहले जो हमारा क्वेश्चन होता है उसको हम फंक्शन ऑफ एक्स सपोज करते हैं। तो function of x equal to हो जाएगा sine x, function of x equal to sine x, therefore function of x plus h. अब इसको function of x plus h suppose कर लें तो यह हो जाएगा sine x plus h, sine x plus h. अब मैं डायरेक्ट वैल्यू पुट कर रहा हूँ, देयरफॉर बाय फर्स्ट प्रिंसिपल ये हो जाएगा d by d x of sine x equal to limit h tends to zero, ये होता है function of x plus h. एक बार लिख देता हूँ fine, function of x plus h और minus function of x upon h. अब इसके वैल्यूज पुटअप किया जाए तो limit h tends to zero, function of x plus h का वैल्यू है साइन एक्स प्लस एच, तो ये हो जाएगा साइन एक्स प्लस एच और माइनस फंक्शन ऑफ एक्स का वैल्यू है साइन एक्स, तो ये साइन एक्स हो जाएगा और अपान में एच। इस तरह से क्या करेंगे हम इसके दोनों के वैल्यूज पुटअप कर देंगे। अब इसमें हम लगाएंगे sine C minus sine D का formula, sine C minus sine D, ठीक है। तो sine C minus sine D का फार्मूला लगाएंगे, क्या हो जाएगा limit h tends to zero, sine C minus sine D equal to होता है two cos C plus D by two, तो ये हो जाएगा two cos C plus D by two. यदि दोनों को ऐड किया जाए तो टू एक्स प्लस एच ये हो जाएगा two x plus h by two ये होगा और इन टू होगा sine C minus D by two, तो सी में डी को माइनस करेंगे तो एस कैंसिल आउट हो जाएगा, ये मिलेगा एच अपान टू और अपान एच। आगे इसको एडजस्टमेंट किया जाए तो इसको हम लिख सकते हैं limit h tends to zero, यहाँ पर टू इसके नीचे लिखा जा सकता है, तो हो जाएगा cos two x plus h upon two और into sine h upon two और अपान ये वाले टू को यहाँ पर लिख सकते हैं हम, ये हो जाएगा एच अपान टू। अब लिमिट से आप देखो यहाँ पर जो हमने एडजस्टमेंट किया तो साइन एच अपान टू और अपान एच अपान टू क्या हो जाएगा, लिमिट के फार्मूला से ये वन हो जाएगा, इसका वैल्यू वन हो जाएगा और लिमिट को टेंस कर दिया जाए तो लिमिट टेंस करने से वन होगा और यहाँ पर एच का वैल्यू जीरो हो जाएगा तो टू टू कैंसिल आउट हो जाएगा और ये हो जाएगा कास एक्स, ये कास एक्स हो जाएगा। इस प्रकार से देखो कि हमने प्रूफ किया d by d x of sine x equal to cos x. इसी तरह से पूरे फार्मूले इसके, इसी तरह से पूरे फार्मूले इसके डिराइव किए गए हैं।
इसी तरह से इसके पूरे फार्मूले डिराइव किए गए हैं। अभी मैं आपको सीधा INVERSE TRIGONOMETRY पर लेके नहीं जा रहा हूँ, क्योंकि पहले हम सामान्य ट्रिग्नोमेट्री का पढ़ेंगे, इसके बाद INVERSE TRIGONOMETRY का हम फिर फर्स्ट प्रिंसिपल से पढ़ेंगे, क्योंकि जैसे जैसे स्टेप बाय स्टेप हमको काम करना है उसी तरह से अपने को इसको पढ़ते जाना है, ठीक है। और यदि हम उसको एक साथ इकट्ठा शुरू में ही पढ़ दें तो वो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न और बहुत ज़्यादा बर्डन जैसे हो जाता है। तो हम उतने फार्मूले करते जाएंगे शुरुआत में जिसका हमको यहाँ पर प्रैक्टिस करना है। तो यहाँ पर एक बार मैं रिपीट करूँ, देखो यहाँ पर मैंने आपको बताया कि सबसे पहले फर्स्ट प्रिंसिपल के हेल्प से, फर्स्ट प्रिंसिपल के हेल्प से हमने d by d x of x to the power n किया, जो कि n into x to the power n minus one होता है। उसके बाद फर्स्ट प्रिंसिपल की सहायता से ही हमने क्या किया, साइन एक्स को डिफ्रेंशिएट किया कॉस एक्स में, इस तरह से, ठीक है, ये प्रूव्ड हो जाएगा। तो पहला काम जो आपको करना है, अब अवकलन में सबसे पहला काम आपको जो करना है वह है फार्मूला को लर्न करना। आज का क्लास का हमारा पर्पस यही है कि आज के क्लास में आपको फार्मूला लर्न करना है। तो चलिए मैं आपको फार्मूला एक एक करके आपको बताऊं। ये हमारा फार्मूला का कलेक्शन है और ये बेसिक फार्मूला है। मिनिमम स्टार्टिंग में ये फार्मूला आपको याद होना चाहिए, जिसमें पहला फार्मूला है d by d x of x to the power n equal to n into x to the power n minus one, जो मैंने अभी बताया। दूसरा फार्मूला है, दूसरा फार्मूला है d by d x of e to the power x equal to e to the power x, मतलब e to the power x का जो अवकलन है वो e to the power x ही होता है। A to the power x का अवकलन a to the power x log a to the base e होता है। D by d x of log x का फार्मूला होता है one upon x. D by d x of log x to the base a का फार्मूला होता है one upon x log a to the base e. ये फाइव फार्मूले हुए एल्जेब्रिक। नेक्स्ट है पूरा कलेक्शन मैं आपको दे रहा हूँ फार्मूला का। Next d by d x of sine x cos x होता है, d by d x of cos x minus sine x होता है, d by d x of tan x sec square x होता है, d by d x of cos x minus cosec square x होता है, और d by d x of sec x sec x into tan x होता है, d by d x of cosec x minus cosec x into cot x होता है। ये फार्मूले आपको लर्न करना है, ठीक है। यदि आप अभी बोलोगे तो वन बाई वन मैं आपको टाइम दूंगा, इसमें आप इसको स्क्रीनशॉट ले लेना। D by d x of any constant c होता है, मतलब कोई भी कांस्टेंट का किसी इंडिपेंडेंट कांस्टेंट के यदि हम डिफ्रेंशिएट करें तो वो जीरो होता है। जैसे d by d x of five, d by d x of seven, इनका डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा, ठीक है।
इसके बाद देखो d by d x of c function of x equal to c a function, मतलब कांस्टेंट बाहर हो जाता है। इसका कहना है कि कांस्टेंट के साथ यदि कोई फंक्शन हो तो कांस्टेंट बाहर हो जाता है और अंदर के फंक्शन का DIFFERENTIATION हो जाता है। उसी तरह से देखो यदि दो फंक्शन का सम हो रहा हो u प्लस we, तो d by d x of u और plus d by d x of v होता है। माइनस हो रहा हो तो d by d x of u minus d by d x of v होता है। और यहाँ पर u इंटू we हो तो d by d x of u into v, मतलब यहाँ पर गुणा का जो फार्मूला है, ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझना। दो फलनों के गुणा का, तो u इंटू we, तो u d by d x of v plus v d by d x of u होता है। माने first function DIFFERENTIATION of second function plus second function DIFFERENTIATION of first function होता है। तो ये पूरा यहाँ तक फार्मूला आपको लर्न करना है। इसके बाद हम देखें डिवीजन का फार्मूला, तो ये हमारा डिवीजन का फार्मूला है d by d x of u upon v equal to v d u by d x minus u d v by d x upon v square. और d by d x of mod x, जो मॉड एक्स का जो फार्म होता है वो वास्तव में x upon mod of x होता है, इसका वैल्यू वन हो जाता है ऑलवेज, ये ध्यान में रखना, ठीक है। तो इतने फार्मूले आपको ध्यान रखना है जो कि बेसिक फार्मूला है। इस फार्मूला को लर्न करने के बाद आपका DIFFERENTIATION स्टार्ट होगा। तो ये फार्मूला आपके पास है या आप इसका स्क्रीनशॉट लोगे शुरू से बताइए, या लर्न कर लोगे आप। इसके बाद मैं आपको सिखाऊंगा अवकलन करना। तो पहला काम है आपका फार्मूला को लर्न करना। पहला काम है आपका फार्मूला को याद करना। याद है सब? इसका पीडीएफ हम application में डाल देंगे। धीरे धीरे क्वेश्चन को डिफिकल्ट करेंगे। चलो मैं थोड़ा टाइम देता हूं आपको स्क्रीनशॉट के लिए, तो आप स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, ठीक है। मैं दो दो मिनट का टाइम देता हूं आपको फार्मूला के कलेक्शन के लिए। चलिए, ये जिनको इनकी स्क्रीनशॉट लेना है वो मैं दो दो मिनट टाइम दे रहा हूँ।
चलिए, तो इतना आपको फार्मूला पहले याद करके आना है। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराता हूँ, ठीक है। कुछ एक्सरसाइज के क्वेश्चन करते हैं जिसमें मैं कुछ डायरेक्ट क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले जैसे मान लो हमको कहीं पर लिखा है y equal to log x plus x square plus sine x, मान लो ऐसा लिखा है। अब इसका हमको DIFFERENTIATION करना है, बिल्कुल जीरो लेवल से मैं आपको बताना स्टार्ट कर रहा हूँ। अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो डिफ्रेंशिएट करने पर क्या करेंगे, देखो नाउ डिफ्रेंशिएट, यदि इसका DIFFERENTIATION करें तो d y by d x equal to क्या होगा, d by d x of log x plus x square plus sine x, ऐसा लिखोगे। अब हमारा रूल क्या कहता है कि यदि सम हो या डिफरेंस हो तो सब का अलग अलग क्या होगा, DIFFERENTIATION होगा। तो अगले लाइन में हम इसको क्या लिख सकते हैं, d by d x of log x, फिर अलग से हो जाएगा d by d x of x square plus ये हो जाएगा d by d x of sine x, सबका अलग अलग होगा। अब सबका अलग अलग डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d by d x of log x क्या होगा, one upon x plus d by d x of x square two x होगा और plus d by d x of sine x क्या हो जाएगा, कॉस एक्स होगा। ये इसका आंसर हो जाएगा। कुल मिला के जो स्टार्टिंग DIFFERENTIATION है, शुरुआत का जो DIFFERENTIATION है वो सीधा फार्मूला पर बेस्ड है, सीधा सीधा फार्मूला पर बेस्ड है। मैं आपको अगले क्लास में ही डिफिकल्ट लेवल से स्टार्ट करूंगा आपको। आज तो हमारा पहला दिन का क्लास, हमको सिर्फ क्या करना है, आ, फार्मूला याद करना है, ठीक है। उसके बाद एक दिन अलग से स्पेशल क्लास लूंगा मैं INVERSE TRIGONOMETRY के लिए। चलिए देखें, इसके बाद मैं मल्टीप्लिकेशन का कुछ आपको क्वेश्चन करा देता हूँ। जैसे मान लो हम मल्टीप्लिकेशन के कोई क्वेश्चन ले लें, मान लो हमको x इक्वल टू कहीं पर लिखा हुआ है, आ, लिखा है log x into sine x, log x into sine x का हमको क्या करना है, अवकलन करना है। <coughs> इसका अवकलन करना है तो कैसे होगा, नाउ डिफ्रेंशिएट, यदि इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो लेफ्ट साइड को हम d y by d x लिखेंगे, राइट साइड को भी d by d x of log x into sine x लिखेंगे इस तरह से। अब फार्मूला जो हमने पढ़ा है, <coughs> सॉरी, u इंटू we का जो फार्मूला पढ़ा है, इसको u ले लेंगे, इसको v ले लेंगे। तो फार्मूला क्या होता है, फर्स्ट फंक्शन <coughs> मतलब log x Into d by d x of sine x plus sine x and d by d x of log x, that equal क्या हो जाएगा ये log x, sin x का DIFFERENTIATION को हम cos x लिख देंगे प्लस sin x का sin x यहाँ पर और log x का वन अपान एक्स लिख देंगे, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो कुछ नहीं है, बेसिक फार्मूला को अप्लाई करना तो बहुत आसान है, लेकिन ये आपको जानना जरूरी है। बेसिक फार्मूला को अप्लाई करना आपको आना चाहिए। ये एक्चुअल में इस क्लास में बताने का नहीं है वास्तव में देखा जाए तो, लेकिन मेरा शुरू से हैबिट है कि मैं हमेशा क्लास में, खासकर ऑफलाइन क्लास में अपन महसूस करते हैं कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको इनिशियल लेवल पर नॉलेज नहीं होता, तो उनको शुरुआत से ही परेशानी हो जाती है, वो सब्जेक्ट से डरने लगते हैं, ये मेरे से कैसे होगा। इसलिए मैं ऐसे ही स्टूडेंट्स को ध्यान में रख के पढ़ा रहा हूँ जो कुछ भी नहीं जानता वो भी उसको पकड़ के धीरे से पिकअप करने के पोजीशन में आ जाए, इसलिए मैं इन चीज़ों को बता रहा हूँ, बाकी ऐसा नहीं। नेक्स्ट क्लास से हमारा थोड़ा एडवांस लेवल में DIFFERENTIATION होगा, ठीक है। <coughs> बिल्कुल ऑनलाइन पढ़ के टॉपर बन सकते हो, कोई डाउट की बात नहीं है। ऑनलाइन पढ़ के आप टॉपर बन सकते हो। नेक्स्ट एक क्वेश्चन हम चलो कर लेते हैं, डिवीजन के लिए, भाग के लिए कर लेते हैं। तो सपोज अपने पास क्वेश्चन है y इक्वल टू कहीं पर लिखा हुआ है, मान लो log x upon x, मान लो log x upon x का हमको DIFFERENTIATION करना है फर्स्ट प्रिंसिपल से, ठीक है। तो कैसे होगा, मैं केवल फार्मूला को अप्लाई करना सिखा रहा हूँ आपको। तो नाउ डिफरेंशिएट, ये हो जाएगा d by d x of d by d x of log x upon x, ऐसा होगा, दैट इक्वल। अब इसको हम सॉल्व करें तो जो फार्मूला होता है अपने पास, अभी जो फार्मूला का आपको कलेक्शन दिया है, तो v x into d by d x of u माने log x हो जाएगा और माइनस we मतलब log x into d by d x of x होगा और अपान v का स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर होगा। अब ये कहाँ से आया? अब आप में से कई लोग के दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर ये फटाफट आप लिख दे रहे हो, आया कहाँ से? तो ये सब फार्मूला आपको लर्न करना पड़ेगा। अभी हमने उसमें ये फार्मूला लगाया है, ये वाला फार्मूला लगाया है उसमें, इसलिए वहाँ से लिख रहे हैं। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आज एक दिन के क्लास में मैं आपको टाइम दे रहा हूँ, आज फार्मूला को याद करो। जिनको याद है बहुत अच्छी बात है, जिनको याद नहीं है उनको फार्मूला याद करना ही है, नहीं तो आगे कुछ समझ में नहीं आएगा। CALCULUS पूरा फार्मूला पर बेस्ड mathematics है, तो आप मेरे साथ चलोगे तो बहुत अच्छा कर पाओगे, ठीक है। तो इस फार्मूला में हमने इसको अप्लाई कर दिया। आगे इसको हम सॉल्व करें तो हो जाएगा x into d by d x of log x, one upon x होता है, और माइनस ये log x, और इसका वैल्यू कितना हो जाएगा वन अपान एक्स स्क्वायर। आगे इसको सॉल्व किया जाए तो दैट इक्वल ये एक्स एक्स कैंसिल आउट होगा तो वन हो जाएगा, तो ये वन माइनस log x होगा और अपान एक्स का स्क्वायर, ये इसका आंसर होगा इस तरह से, one minus log x upon x square. तो आसान है सब, सब आसान है, इसमें कुछ नहीं रखा हुआ है। CALCULUS हम बहुत फास्ट करेंगे अभी, आप लोग का कोऑपरेशन चाहिए बस, आप लोग का कोऑपरेशन चाहिए, मतलब थोड़ा मेरे साथ आप स्पीड से करोगे। तो आज तो पहला क्लास मैं आज ज़्यादा नहीं पढ़ा रहा हूँ। आज सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं बताया वो फर्स्ट प्रिंसिपल है, ये आप ध्यान रखना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये फर्स्ट प्रिंसिपल। ये जो मैंने आपको फर्स्ट प्रिंसिपल का फार्मूला बताया DIFFERENTIATION का, प्रथम सिद्धांत का, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से लिख के रखोगे। प्रथम सिद्धांत का फार्मूला, उसके बाद प्रथम सिद्धांत से मैंने x to the power n का आपको करके दिखाया, फिर साइन एक्स का करके दिखाया, sine inverse x, cos inverse x वगैरह का मैं आगे करके बताऊंगा। ऐसा नहीं यहाँ ये खत्म नहीं हो गया, ये आगे मैं इसको पढ़ाऊंगा, इसका क्वेश्चन भी कराऊंगा। उसके पहले मैं आपको बेसिक फार्मूला का लिस्ट दिया और ये कुछ क्वेश्चन मैं आपको करके बताया कि किस प्रकार से इसका DIFFERENTIATION होता है। अगला जो हमारा क्लास होगा वो फंक्शन ऑफ फंक्शन से स्टार्ट होगा और लंबा क्लास लूँगा मैं। आज लंबा क्लास नहीं ले रहा हूँ क्योंकि पहला दिन का क्लास है और मैं चाहता हूँ कि शुरुआत में स्टूडेंट्स थोड़ा सा टॉपिक के साथ में फ्रेंडली हो जाए, फार्मूला वगैरह याद कर लें। लेकिन अगला क्लास हमारा थोड़ा लंबा रहेगा और फंक्शन ऑफ फंक्शन, जिसको हम चेन रूल कहते हैं, प्रतिस्थापन द्वारा अवकलन कहते हैं, वहाँ से मैं स्टार्ट करूँगा। तो थोड़ा सा वहाँ पर क्वेश्चन की प्रैक्टिस अलग से कराऊंगा। तो आज के क्लास में जो कुछ भी मैं पढ़ाया वो अच्छे से तैयार करके आओ, तो अगले क्लास से कंटिन्यूअस यदि क्लास आप अटेंड करोगे तो आपको CALCULUS में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। क्लास गैप करोगे या आप रिवाइज नहीं करोगे तभी प्रॉब्लम होगा, ठीक है। तो जल्दी करूंगा मैं क्लास को कंप्लीट जल्दी करूंगा, आप कोर्स की कम चिंता मत करिए, बहुत तेज़ी से हमारा CALCULUS चलेगा। ओके, और कोई डाउट किसी को? और किसी को कोई problem? Abhishek Ranjan, thank you, thank you so much. और किसी को कोई प्रॉब्लम भाई? Gaurav Dikshit, okay very good.
टाइम टेबल हमारा ये है कि हम 8 टू 9 physics पढ़ाते हैं, 9 टू 10 mathematics पढ़ाते हैं और 3 डेज इलेवंथ का क्लास होता है, 3 डेज ट्वेल्थ का क्लास होता है। पवन साहनी, ओके भाई आपका नाम लिया मैंने। चलिए ठीक है, तो आज का क्लास हम यहीं पर ओवर करते हैं और नेक्स्ट क्लास में फिर हम DIFFERENTIATION के क्वेश्चन की कंटिन्यूअस प्रैक्टिस करेंगे। Okay okay, thank you, thank you so much.